अगर आपके पास LG की LED TV है या फिर कोई भी LED TV है जिसमें ये वाली प्रॉब्लम आ रही है कि इसको पावर देने पर, इसको ऑन करने पर ये चालू नहीं हो रही है, मैं आपके सामने लाइव करके दिखाता हूँ। इसके एडेप्टर को मैंने पावर बोर्ड में लगा दिया है और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर एक लाइट ब्लिंक कर रही है रेड कलर की, एक दो तीन बार ये ब्लिंक हो चुकी है, लेकिन ये अभी तक ऑन नहीं हुई है। स्क्रीन पर हल्की सी लाइट आती है जो कि बिल्कुल अंधेरे में दिखाई देती है, लेकिन tv किसी भी कीमत पर ऑन नहीं हो रही है, केवल आवाज आ रही है और स्क्रीन पर कुछ नहीं आ रहा है। इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा, आपको ये पता लग जाएगा कि प्रॉब्लम क्या है और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी क्या है। आपको स्क्रीन में प्रॉब्लम लग रही होगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, स्क्रीन में कोई प्रॉब्लम नहीं है। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष हाजिर हूं आप सभी के सामने एक बार फिर से new time and new technology के साथ। आप लोग देख सकते हैं मैं इसको रिमोट से ऑपरेट कर रहा हूं। यहाँ पर रेड लाइट जल रही है बार बार, यानी कि ये रिमोट को सपोर्ट कर रहा है और tv में अभी पावर आ रहा है, लेकिन स्क्रीन ऑन नहीं हो रही है। इस प्रॉब्लम को और इस प्रॉब्लम के सॉल्यूशन को जानने के लिए मैं इस tv को रिपेयर करने वाली शॉप पर लेकर गया और आप लोग देख सकते हैं सभी स्क्रूज को ड्रिल मशीन के जरिए खोल दिया गया है। अब इसके लॉक को खोला जा रहा है। तो गाइस फाइनली बड़ी मेहनत करने के बाद इसके लॉक को ओपन कर दिया गया है। एक तो लॉक भी इसके टूट गए थे अंदर से, भाई क्या करें, ओपन ही नहीं हो रही थी तो क्या ही किया जा सकता है, ओपन तो करना ही है। तो बड़ी मेहनत के बाद ये tv जो है वो ओपन हो चुकी है, आप लोग देख सकते हैं। आइए अब देख लेते हैं इस tv में क्या-क्या कंपोनेंट्स लगे हैं। एक Mother Board लगा है, एक डिस्प्ले लगी है और स्पीकर लगे हैं और कुछ पोर्ट्स लगे हैं जो कि Mother Board में ही इनबिल्ट हैं। ये LG का ओरिजिनल Mother Board है, मैं आप लोगों को पास से भी दिखा देता हूँ, देखिएगा आप लोग। सबसे पहले तो रिपेयर करने वाले भैया ने इसमें पावर इंसर्ट की और देखा उन्होंने क्या प्रॉब्लम है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर वो सब कुछ लाइव कर रहे हैं आप ही के सामने। जो प्रॉब्लम मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई थी सेम वही प्रॉब्लम आ रही है। अब ये समझ चुके हैं भैया कि इसमें क्या प्रॉब्लम एक्चुअल में है। डिस्प्ले के सभी कनेक्टर को अलग किया जा रहा है इस Mother Board में से। इस Mother Board के ऊपर काफी सारी डस्ट लगी हुई है और इसी के साथ साथ कार्बन भी लगा हुआ है जिसको ब्रश की सहायता से हटाया जा रहा है। इस tv का जो मेन प्रोसेसर है उसके ऊपर काफी ज्यादा कार्बन लग गया है। उस कार्बन को छुटाने के लिए एक मशीन लाई गई है, आप लोग देख सकते हैं ये हीट वाली मशीन है। इसका क्या उपयोग है मैं आपको आगे दिखाता हूँ, ये भी बताता हूँ कौन सा है मेन प्रोसेसर। ये देखिएगा गाइस, ये है मेन प्रोसेसर जो कि LG कंपनी का ओरिजिनल प्रोसेसर है। इन्होंने इस प्रोसेसर के ऊपर एक लिक्विड डाला और आप लोग देख सकते हैं किस तरीके का ये लिक्विड है। इसका कलर जो है वो येलोइश टाइप का है। इसके ऊपर इन्होंने ये लिक्विड डाल दिया है और उसके बाद इसके ऊपर ये हीट गन चलाएंगे। एक बार मैं आपको पास से भी दिखा देता हूँ, देखिएगा इसके जो कंपोनेंट्स हैं जहाँ पर ये ट्रांजिस्टर वगैरह लगे हुए हैं उनको हटाया जा रहा है, जो कार्बन लगा है इसके ऊपर। इस प्रोसेस को उन्होंने काफ़ी बारीकी से किया और काफ़ी लंबे समय तक किया। जब ये प्रोसेसर अच्छा खासा हीट हो गया उसके बाद दोबारा से वही लिक्विड इसके ऊपर डाला गया और आप लोग देख सकते हैं किस तरीके से ये लिक्विड जो है वो इस पर डलने के बाद खौल रहा है, क्योंकि भाई ये गर्म है और लिक्विड ठंडा है। और फिर दोबारा से इसको हीट किया गया, आप लोग देख सकते हैं ये है भैया। अब इन्होंने दूसरे केमिकल में एक चिमटी को लिया उसमें उन्होंने कॉटन को लगाया और केमिकल को लगाया। उसके बाद अब इस प्रोसेसर की वो दोबारा से क्लीनिंग कर रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखा देता हूँ। ये देखिए, जो जो इसके ऊपर येलो वाला केमिकल लगा हुआ था उसको अब ये इससे हटा रहे हैं दूसरे वाले केमिकल से, और इसका जो प्रोसेसर है एकदम क्लीन हो गया है, एकदम चमकने लगा। इसको क्लीन करने के बाद इन भैया ने एक मीटर लगाया, उस मीटर से इसकी टेस्टिंग की और अब इनको ये प्रॉब्लम पता लग गई है कि इसमें एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है। जब एक्चुअल में प्रॉब्लम पता लग गई उसके बाद एक इन्होंने मदरबोर्ड लिया जो कि ओरिजिनल एलजी का ही था, उसमें से इन्होंने कुछ ic को निकाला और उस ic को इस वाले कार्ड में जो कि मेरी tv थी उस वाले कार्ड में इन्होंने लगा दिया। आप लोग देख सकते हैं, सब कुछ मैं आपकी स्क्रीन पर लाइव दिखा रहा हूँ। ये जो प्रॉब्लम आती है वो किस वजह से आती है मैं आपको बताता हूँ। नमी की वजह से आती है, मॉइस्चर की वजह से आती है। आपको tv ऐसी जगह नहीं रखनी है जहाँ पर ज़्यादा मॉइस्चर हो, और इसी के साथ साथ ये प्रॉब्लम जो है वो तीन चार साल में एक ना एक बार आ ही जाती है, ऐसा इन भैया ने बताया है। इस tv को रिपेयर कराने के लिए मैं आगरा गया जैन प्लाजा में, जहां पर मैं गया रईस tv रिपेयरिंग सेंटर पर। इनका एड्रेस है राजपुर चुंगी जो कि आगरा में है, तिराहे के पास में, और यहाँ पर इनकी शॉप जो है वो नीचे की तरफ है, यानी कि बेसमेंट में है। एक तरीके से ये tv का ही मार्केट है। आप यहाँ पर आइए, आपके tv में कोई भी प्रॉब्लम हो वो यहाँ पर सही हो जाएगी। यहाँ पर आपको नई और पुरानी टीवियाँ भी मिल जाएंगी, वो भी मार्केट से बहुत सस्ते रेट पर। हमारी tv जो है वो एकदम सही हो गई है। मैं आपके सामने लाइव चला के दिखाता हूँ इसको। मैंने दोबारा से इसको बोर्ड में लगाया आप लोगों के सामने ही, और आप लोग देख सकते हैं एक यहाँ पर लाइट जल चुकी है जो कि बैकएंड में लाइट जल रही है, और आप लोग देख सकते हैं डिस्प्ले पर एवी लिखकर आ गया है। रिमोट से मैं ऑपरेट करके दिखाता हूँ, क्या ऑपरेट करूं। चलिए मैं सेटिंग को यहाँ पर ओपन कर लेता हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ इसकी डिस्प्ले ये चालू हो चुकी है। कहाँ गया सेटिंग भाई? देखिए डिस्प्ले आ रही है, नो सिग्नल लिखा हुआ है। भाई इसमें मुझे सेटिंग का बटन नहीं मिल रहा है यार, मिल जाओ। ओके, ये आ गया है। आप लोग देख सकते हैं डिस्प्ले जो है वो ऑन हो चुकी है। प्रॉब्लम और सॉल्यूशन दोनों मैंने आपको इस वीडियो में बता दिए।
तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी, तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड के साथ इसको शेयर कर दीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या फिर कोई भी सुझाव हो कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो technical S H T YouTube channel को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।